नमस्कार, आप देख रहे हैं JMD News, जहां मैं हूं नंदिनी और मेरे साथ हैं आज खास कार्यक्रम में हमारा साथ देने के लिए पंडित पवन तिवारी जी। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
तो JMD News पर आज हम आपको बता रहे हैं सूर्य ग्रहण के बारे में। सूर्य ग्रहण जानकारी और उपाय, जानकारी और चर्चा, क्या कुछ लेकर के आएगा सूर्य ग्रहण इस साल हमारे लिए, तो ये हम पंडित जी से जानेंगे। जैसे कि 21 जून को सूर्य ग्रहण हो रहा है, लेकिन जानेंगे क्या कुछ होंगे इसके प्रभाव। हालांकि इस महीने चंद्र ग्रहण के बाद अब सूर्य ग्रहण लग रहा है और सूर्य ग्रहण 21 जून यानी कि रविवार के दिन लगेगा। भारत में ये दिखाई देगा, लेकिन इसलिए क्योंकि यहाँ ग्रहण का सूतक काल मान्य होगा, क्योंकि इस बार दिखाई देगा। हालांकि वैज्ञानिकों के लिए महज ये खगोलीय घटना है, लेकिन इस बार का जो ग्रहण है बहुत ही प्रभावी माना जा रहा है ज्योतिषीय दृष्टिकोण से भी, क्योंकि देखने में भी वलयाकार होगा, यानी कि एक रिंग की आकृति हमें नजर आएगी।
जी जी
बहुत ज्यादा निन्यानवे प्रतिशत तक चंद्रमा इस बार सूर्य को ढक लेगा। तो आइए जानते हैं कि ये ग्रहण किस राशि में लगेगा, इसका क्या प्रभाव होगा और क्या कुछ इस ग्रहण का समय रहेगा। तो पंडित जी बताएं हमारे दर्शकों को।
बिल्कुल, बहुत अच्छा प्रश्न किया है नंदिनी आपने। ये जो 21 जून को सूर्य ग्रहण है, सबसे पहले हम इसके समय की चर्चा करेंगे कि 21 जून का सूर्य ग्रहण प्रातः नौ बजकर के पंद्रह मिनट से प्रारंभ होकर के तीन बजकर चार मिनट तक रहेगा।
जी।
दोपहर में बारह बजकर के दस मिनट पर ग्रहण अपने चरम प्रभाव में होगा, जबकि इस ग्रहण का सूतक एक दिन पहले यानी 20 जून को रात्रि में नौ बजकर के पंद्रह मिनट से ही प्रारंभ हो जाएगा, जो कि ग्रहण की समाप्ति तक प्रभावी रहता है सूतक काल।
हम्म, जी जी। हम्म।
हाँ, इस दौरान शुभ कार्यों को नहीं करना चाहिए, ये विशेष ध्यान रखना चाहिए।
जी। यानी कि सूतक लगने से ही हमें ध्यान देना है कि कोई भी शुभ काम जो है वो ना करें।
हाँ, शुभ कार्य नहीं करना होना चाहिए।
जी जी
21 जून को सूर्य ग्रहण मिथुन राशि में लगेगा और इस राशि में सूर्य, बुध और राहु के साथ युति करेगा ये ग्रहण।
जी
मिथुन राशि के जातकों पर ग्रहण अधिक प्रभाव देखने को मिलेगा मिथुन राशि के जातकों के ऊपर। इस दौरान मिथुन राशि के जातकों को संभल करके रहना होगा और ग्रहण के दौरान अपने घर पर ही रहें।
जी। जी, किस तरीके की सावधानी आप चाहेंगे मिथुन राशि के जातकों को बताना चाहेंगे, किस तरीके की सावधानी बरतने की जरूरत है?
हाँ, बिल्कुल, वो अपने घर पर ही रहें मिथुन राशि के जातक और भगवान भगवान सूर्य की उपासना करें।
हाँ, क्या दुर्घटना का योग बन रहा है?
अगर आप भगवान सूर्य की उपासना और अपने घर पर रहते हैं तो इसके, इससे आपके ऊपर ग्रहण का जो प्रभाव है वो कुप्रभाव थोड़ा सा कम पड़ेगा।
जी
तो मिथुन राशि के जातक बहुत सावधान और सतर्क रहें।
जी जी। पंडित जी, जैसे कि आपने मिथुन राशि के जातकों के बारे में कहा कि उन्हें सावधान रहने की जरूरत है, घर पर रहें, लेकिन अमूमन हर राशि के लिए कहा जाता है, हर एक के लिए कहा जाता है कि घर पर ही रहें, इस दौरान घर से बाहर ना निकलें।
जी
तो मिथुन राशि के जातकों के लिए विशेष रूप से क्यों?
देखिए, मिथुन राशि के जातक अपने घर पर रहें, घर पर रह कर के भगवान सूर्य की उपासना करें और अगर आप किसी भी अनावश्यक चीज़ों से बचना चाहते हैं, सूर्य की जो निगेटिव तरंगे हैं उनसे अगर बचना चाहते हैं तो अपने घर पर रह करके गायत्री मंत्र का आप जप कर सकते हैं।
जी।
मूर्ति पूजा का निषेध होता है, लेकिन ग्रहण के दौरान आपको मंत्र जप, मंत्र सिद्धि के लिए बहुत अच्छा समय माना जाता है, ग्रहण का जो समय होता है।
जी जी। तो ये मिथुन राशि राशि के जातकों के लिए आपने विशेष रूप से उपाय बताया।
जी जी जी।
जी।
और जैसे कि ग्रहण में अन्य सावधानियाँ हैं, अन्य सारे लोग कर सकते हैं यह सावधानियाँ, जैसे आपने प्रश्न किया।
जी। जी।
सूतक के लगने से ग्रहण से संबंधी कई तरह की सावधानियाँ रखने आरंभ की जाती हैं। जैसे कि सूतक में खाने की चीज़ों में तुलसी तल रखना चाहिए, कुश का, कुश की दाल रखनी चाहिए और ग्रहण काल में गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानी रखनी होगी।
हम्म हम्म। हम्म।
ग्रहण काल में पूजा स्थल के अपने दरवाजे बंद कर देने चाहिए या जिस जगह आप भगवान की पूजा आराधना करते हैं वहाँ पर पर्दा डाल करके मंदिर को ढक देना चाहिए ताकि ग्रहण का बुरा असर भगवान व ईश्वर पर ना पड़े।
जी।
इस सूर्य ग्रहण के बाद स्नान, दान और मंत्रों का जाप करना विशेष फलदायी रहेगा, जो कि हम आगे अपने दर्शकों को इस चर्चा में बताएँगे कि वो कौन से मंत्रों का जाप करें, क्या असर होगा किस राशि पर, ये सारी बातें हम आगे आपको इसी कार्यक्रम में, इसी चर्चा में देंगे।
हम्म हम्म। जी, लेकिन उससे पहले क्या सावधानियाँ आपको रखनी है ये पंडित जी ने आपको बताई। लेकिन अगर बात की जाए कहाँ कहाँ दिखाई देगा, क्योंकि माना जा रहा है कि अधिकांश हिस्से में भारत में दिखाई देगा, तो आप हमारे दर्शकों को बताएँ कि इस बार का ये सूर्य ग्रहण किन किन हिस्सों में दिखाई देगा।
बिल्कुल देखिए, बिल्कुल सही बात है और बिल्कुल सही प्रश्न आपने किया है अपने दर्शकों की ओर से कि ये ग्रहण कहाँ कहाँ दिखाई देगा। जो 21 जून को लगने वाला ये सूर्य ग्रहण है, ये भारत के अलावा South Africa, Central African Republic, Congo, Ethiopia, Pakistan और चाइना में भी दिखाई देगा।
जी।
ग्रहण को आप इस सूर्य ग्रहण को सीधे आँखों से देखने का प्रयास बिल्कुल भी ना करें।
हम्म हम्म।
नग्न आँखों से इस ग्रहण को बिल्कुल भी ना देखें, अन्यथा आपके नेत्रों में विकार हो सकता है। अगर वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखें तो चंद्र ग्रहण को आप नग्न आँखों से तो देख सकते हैं, लेकिन सूर्य ग्रहण को नहीं देख सकते, ऐसा वैज्ञानिक रिसर्च भी कहता है।
मतलब वैज्ञानिक भी इस बात को मानते हैं कि इसे नहीं देखना चाहिए, प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा और बुरा प्रभाव पड़ेगा।
जी जी जी, क्योंकि सूर्य ग्रहण से आपकी आँखों को नुकसान पहुँच सकता है।
जी।
सूर्य ग्रहण को देखने के लिए सोलर फिल्टर वाले चश्मों का प्रयोग करना चाहिए, जिससे कि इस सूर्य ग्रहण को आप देखेंगे।
हम्म हम्म।
जैसे कि बहुत पहले लोगों के पास ये चश्मे नहीं होते थे, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, ऐसी वस्तुएँ हैं लगा करके लोग उससे सूर्य ग्रहण को दूर से देखते थे।
हम्म हम्म। जी।
और सबसे पुरातन चीज़ आपको बता दें कि सूर्य ग्रहण कैसे देखा जाता था। आज से लगभग चार दशक पहले जब ये सूर्य ग्रहण देखा जाता था तो अपने घर में या खुली जगह पे एक बड़ी सी परात में जल भर के रख दिया जाता था और उस पर सूर्य ग्रहण, सूर्य की प्रतिबिंब को देखा जाता था, ना कि सीधे उस थाली पे उस सूर्य को देख लिया जाता था और सूर्य ग्रहण का पता लगा लिया जाता था।
जी। जी, यानी देख सकते हैं लेकिन डायरेक्ट बिल्कुल भी ना देखें। हालाँकि सूर्य ग्रहण को देखना भी खराब ही माना जाता है, इसके लेकर इसको लेकर के ज्योतिषीय आधार क्या है?
जी बिल्कुल। देखिए, सूर्य ग्रहण एक तरीके से राहु और केतु के द्वारा सूर्य को ग्रसित किया जाता है।
जी।
तो उसकी जो निगेटिव तरंगें, चूंकि राहु और केतु जो है वो निगेटिव ग्रह हैं, वो निगेटिव तरंगे जो हैं वो कहीं ना कहीं आपकी नेत्रों को पीड़ा पहुंचा सकती हैं और सूर्य हमारे इस मानव जीवन में, मानव शरीर में नेत्रों का ही कार्य करता है, तो इसलिए नेत्रों को सबसे ज्यादा कष्ट सूर्य ग्रहण में होता है।
हम्म हम्म। हम्म तो ये तो वजह है कि मना किया जाता है कि क्यों नहीं देखना चाहिए हमें सूर्य ग्रहण, लेकिन अगर वैज्ञानिक कहते हैं कि ये खगोलीय घटना है, लेकिन आपसे मैं जानना चाहूंगी कि सरल शब्दों में हमारे दर्शकों को बताएं कि आखिर क्या है सूर्य ग्रहण, कैसे लगता है सूर्य ग्रहण?
देखिए, सूर्य ग्रहण बिल्कुल सही बात है कि खगोलीय घटना है। अगर इसको हम आपकी भाषा में सरल शब्दों में कहें तो इस घटना के तहत जब चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी के मध्य में आ जाता है, सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी के मध्य में, जिससे सूर्य की किरणें पृथ्वी तक नहीं पहुंच पाती हैं, इस घटना को सूर्य ग्रहण कहा जाता है।
जी, तो ये सरल शब्दों में हमने जाना कि क्या कुछ स्थिति होती है जब सूर्य ग्रहण लगता है, उसे हम सूर्य ग्रहण कहते हैं, यानी कि सूर्य को ग्रहण लग जाता है।
जी। जी।
21 जून को सूर्य ग्रहण के समय माना जा रहा है कि छह बड़े ग्रह वक्रीय होंगे, इसका क्या मतलब है?
जी। देखिए, इसका बहुत मतलब है और भारत के लिए भी बहुत मतलब है और विश्व के लिए भी।
जी।
21 जून का ये सूर्य ग्रहण बेहद संवेदनशील है, बहुत संवेदनशील सूर्य ग्रहण है। ये जो मिथुन राशि में होने जा रहे हैं, इस ग्रहण के समय मंगल, जो मंगल ग्रह हैं, वो अपनी जलीय राशि मीन में स्थित होंगे और सूर्य, बुध, चंद्रमा और राहु को देखेंगे मंगल, जिससे अशुभ स्थिति का निर्माण हो रहा है।
जी।
इसके अलावा ग्रहण के समय छह ग्रह माने शनि, गुरु, शुक्र और बुध वक्री होंगे और राहु और केतु हमेशा वक्री रहते हैं, इसलिए इनको मिलाकर के कुल छह ग्रह वक्री रहेंगे।
जी। हम्म जी, आपने बताया कि अशुभ स्थिति बन रही है पंडित जी, अशुभ तो जी, वही मैं कह रही हूँ कि अशुभ तो वैसे ही स्थिति इतनी चल रही है, आगे क्या होने की संभावना है?
हाँ, जो कि शुभ फलदायी नहीं है। हाँ, इस स्थिति में संपूर्ण विश्व में आप समझ लें कि अशुभ क्या होगा कि संपूर्ण विश्व में बहुत बड़ी उथल-पुथल मचने वाली है इस ग्रहण के बाद।
जी। अभी से भी ज्यादा।
जी, उथल-पुथल मचेगी। जैसे कि इस समय जो बीमारी का एक दौर चल रहा है, महामारी का दौर चल रहा है, इस महामारी से हट करके कुछ उथल-पुथल भी हो सकती है पूरे विश्व में, जो कि एक जगह की उथल-पुथल से पूरा विश्व उस उथल-पुथल में कहीं ना कहीं प्रभावित होगा।
जी। जी। जी, तो अभी हम बीमारी से तो परेशान हैं, महामारी से परेशान हैं, क्या लगता है आने वाला समय कहीं युद्ध की स्थिति तो नहीं लेकर आने वाला है?
देखिए, कुछ कहा नहीं जा सकता है, कुछ की उथल-पुथल किसी भी तरीके से हो सकती है।
हम्म।
चूंकि मंगल है, मंगल युद्ध कारक भी है, सूर्य का ग्रहण है, छह ग्रह वक्री हैं, तो ऐसा भी हो सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा संभावनाएँ नहीं हो सकता है बातचीत से हल निकल आवे, या और किसी एंगल से देखें किसी दूसरे देश से कहीं दूसरे देश पे युद्ध हो जाए जिससे कि पूरे विश्व को परेशानी का सामना करना पड़े।
जी। जी। जी, लेकिन अभी से स्थिति और भी बदतर हो सकती है, मुश्किल हो सकती है।
हो सकती है जी।
अगर प्राकृतिक आपदा के तौर पर बात की जाए, इस दृष्टिकोण से देखा जाए तो क्या इस दृष्टिकोण से भी परेशानी आ सकती है?
ग्रहण के समय इन बड़े ग्रहों का वक्री होना बिल्कुल स्वाभाविक है कि प्राकृतिक आपदा जैसे कि अत्यधिक वर्षा, समुद्री चक्रवात, तूफान, जैसे कि समय महामारी चली रही है, इससे जनधन की हानि भी कर सकता है।
हम्म।
ये सूर्य ग्रहण का प्रभाव है जो हाँ,
जी, भूकंप के भी इधर झटके लगातार काफी आ रहे हैं, इसको क्या संभावना बन रही है आने वाले समय में भूकंप की भी?
भूकंप की संभावना भी बन रही है। अभी मंगल का परिवर्तन हो रहा है, उसके बाद भी भूकंप के झटके आ सकते हैं। भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश और श्रीलंका को जून के अंतिम सप्ताह में, जून के अंतिम सप्ताह और जुलाई में भयंकर वर्षा एवं बाढ़ से जूझना पड़ सकता है, ऐसे भी ज्योतिषीय व ग्रहों के संकेत हैं।
जी।
ऐसे में महामारी और भोजन का संकट इन देशों में कई स्थानों पर हो सकता है, अपने देश पर भी हो सकता है, भोजन का संकट भी हो सकता है, महामारी का भी संकट बढ़ सकता है।
जी। जी।
तो ये जो ग्रह वक्री हैं, जो सूर्य ग्रहण पड़ रहा है, इनका प्रभाव ग्रहों का कहीं ना कहीं प्रकृति पर, मानव पर पड़ेगा अवश्य, पॉजिटिव हो निगेटिव हो, पड़ना चाहिए पड़ेगा।
जी जी।
हाँ, ये बात अलग है कि इन ग्रहों के वक्री हो जाने से ये थोड़ा सा निगेटिव ज़्यादा पड़ेगा, पॉजिटिव कम पड़ रहा है।
जी, हालाँकि बारिश की आपने संभावना जताई, जुलाई के अंतिम समय में जताई, और ये मानसून का भी समय है, संभावना भी ऐसी ही बनती है कि बाढ़ भी आ सकती है और तेज बारिश भी हो सकती है।
बिल्कुल जी।
तनाव लगातार देखने को मिल रहा है यहाँ देश और दुनिया भर में। अब पश्चिमी देशों की अगर बात की जाए तो यहाँ क्या स्थिति रहेगी? क्या सूर्य ग्रहण के प्रभाव से तनाव बढ़ेगा?
देखिए, हाँ, बिल्कुल सही बात है कि इस वर्ष मंगल जो मंगल जो है वो जल तत्व की राशि मीन में इस वर्ष इस समय है, जो कि पाँच महीने तक रहेगा।
जी।
ऐसे में वर्षा काल में आसमान रूप से अत्यधिक वर्षा, माने जितनी वर्षा होनी चाहिए उससे ज़्यादा वर्षा का हो जाना, और महामारी का भय मानव जनजाति पर सताता है इस ग्रह के कारण।
हम्म, हम्म।
और ग्रहण के समय शनि और गुरु का मकर राशि में वक्री होना इस बात की आशंका को दिखा रहा है या जता रहा है कि चीन के साथ पश्चिमी देशों के संबंध भी बेहद खराब हो सकते हैं।
जी।
ये बिल्कुल सही है कि हो सकता है भारत से हट करके अन्य देशों से भी चीन का कुछ मतैक्य बिगड़े, जिसके चलते पूरे विश्व में कुछ ना कुछ खलबली जरूर मचेगी।
जी, जैसे कि स्थिति अभी भी बनती दिख रही है।
जी
जी बिल्कुल। अगर मंदी का दौर कह रहे हैं कि आने वाले समय में ऐसा आने वाला है जो अब तक शायद पहले कभी ना आया हो या पिछले के दौरान जब आया था, आर्थिक मंदी के हिसाब से आप क्या बताएँगे?
बिल्कुल बात, हाँ, आर्थिक मंदी की बात अगर करें, इस ग्रहण से जोड़ के अगर देखें तो भारत के पश्चिमी हिस्सों में पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ईरान में राजनीतिक उठापटक चिंता का कारण बनेगा।
और हिंद महासागर में चीन की गतिविधियों से तनाव बढ़ने के योग बन रहे हैं। शनि, मंगल और गुरु, इन तीन ग्रहों के प्रभाव से विश्व में आर्थिक मंदी का असर एक वर्ष तक बना रहेगा। इस ग्रहण के प्रभाव से एक वर्ष तक पूरे विश्व में आर्थिक मंदी का असर बना रहेगा। हाँ, हालाँकि कुछ देश ऐसे हैं जो अपने यहाँ की आर्थिक मंदी को ना शो करें, कुछ देश ऐसे हैं जो अपनी आर्थिक मंदी को बता दें, बाकी हाँ बिल्कुल
हम्म हम्म। छिपाने की कोशिश करें। जी जी, लेकिन एक साल के बाद स्थिति सामान्य होना शुरू हो जाएगी।
बिल्कुल एक वर्ष के बाद इस स्थिति से हम लोग निकल आएंगे, बाहर आ जाएंगे और पहले जैसा जनजीवन सुव्यवस्थित हो जाएगा।
तो ये प्रभाव पड़ेगा देश और दुनिया पर। लेकिन अगर वही इंसान की बात की जाए, आम जनता की बात की जाए, तो क्या कुछ होगा आम जनता पर इसका असर, राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
देखिए, राशियों पर प्रभाव पड़ेगा वो मैं बताना चाहता हूं कि सबसे पहले मेष राशि की अगर बात करें तो इस राशि के जातकों को सफलता मिलने के आसार हैं और मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी मेष राशि के जातकों की।
हम्म हम्म। जी।
वृषभ राशि की बात करें तो व्यापार और नौकरी में परेशानी आएगी और आर्थिक नुकसान की संभावना ज्यादा दिख रही है वृषभ राशि के ऊपर। और मिथुन राशि जो कि ज़्यादा संवेदनशील है, इसमें दुर्घटना के आसार हैं और वाद विवाद से भी परेशानी हो सकती है। तो मिथुन राशि के जातकों को इसीलिए जैसा कि हमने पूर्व में बताया कि वो घर पर रहे, बाहर ना निकलें इक्कीस तारीख को।
हम्म हम्म।
कर्क राशि के जातकों में संपत्ति के मामले में नुकसान हो सकता है और सिंह राशि के जातकों को जीवन साथी का सुख मिलेगा और लाभ प्राप्त होने के भी संकेत हैं।
जी।
सिंह राशि के लिए अच्छा है और कन्या राशि के लिए भी बहुत अच्छा है कि शुभ समाचार प्राप्त होंगे। तुला राशि वालों को वाद विवाद हो सकता है और अपनी वाणी पर तुला राशि के जातक नियंत्रण रखें।
जी।
वृश्चिक राशि के जातकों का ग्रहण ठीक नहीं है, कष्टों का सामना करना पड़ सकता है वृश्चिक राशि वालों को। और धनु राशि के जातकों को जीवन साथी से कष्ट मिलेगा और मकर राशि के जातकों को ग्रहण आपके लिए शुभ होगा, अच्छा होगा।
जी।
कुंभ के लिए तनाव व मानसिक परेशानी देगा और मीन राशि में बीमारी का संकट और परेशानियां बढ़ाएगा। यह है ग्रहण का प्रभाव राशियों पर निम्न तरीके से पड़ रहा है।
जी। यानी किसी को लिए तो बहुत अच्छा है और किसी के लिए बहुत नुकसानदायक है।
हाँ
जिनके लिए अच्छा है पंडित जी, वो उनके लिए वाकई अच्छा बना रहे, क्या उन्हें कुछ खास ख्याल रखने की जरूरत है?
हाँ बिल्कुल ख्याल रखने की ज़रूरत है। जिनका अच्छा है उसे और अच्छा बनावें और जिनका बुरा है उस अशुभता को दूर करने के लिए भी हम इसी कार्यक्रम में आपको कुछ उपाय बताएंगे राशियों पर ही।
हम्म हम्म।
तो उन उपायों को अगर आप कर लेते हैं तो जो अशुभता है उस अशुभता में कुछ कमी जरूर करेगा।
जी जी।
जैसे कि आपने कहा कि क्या किन किन बातों का ख्याल रखें किस तरीके से, तो धार्मिक मान्यताओं और ग्रंथों, शास्त्रों और पुराणों की बात करें तो उसके अनुसार किसी भी ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को अपना विशेष ध्यान रखने की जरूरत होती है, जिससे ग्रहण की नकारात्मक ऊर्जा का असर गर्भ में पल रहे बच्चे पर न पड़ सके।
जी।
इसलिए ग्रहण काल के दौरान गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलने की सलाह दी जाती है और वो निकलें भी ना।
जी।
साथ ही इस बात का भी ख्याल रखें कि यदि आप सूर्य ग्रहण का गवाह बनना चाहते हैं तो इसे अपनी नग्न आंखों से देखने का प्रयास बिल्कुल भी ना करें। नग्न आंखों से ग्रहण देखने पर आंखों को नुकसान पहुंच सकता है, जैसे कि हमने पूर्व में भी आपको बताया।
आप अगर बहुत देखने के शौकीन हैं सूर्य ग्रहण को तो दूरबीन, टेलीस्कोप, ऑप्टिकल कैमरा, व्यूरोफाइंडर से ग्रहण को देख सकते हैं, जो कि सुरक्षित जो तरीके हैं उन सुरक्षित तरीकों से आप ग्रहण देखें जिससे आपकी आंखों को कोई भी नुकसान न हो। अन्यथा की स्थिति में इतनी निगेटिव तरंगें सूर्य से उस समय निकलती हैं जिनका कि सीधा प्रभाव आपके नेत्रों से है, क्योंकि नेत्र सूर्य का ही स्वरूप हमारे इस मानव जीवन में है।
हम्म तो लेकिन यानी प्रभाव तो पड़ेगा, अच्छा और बुरा दोनों ही पड़ेगा आपने बताया, और किसके लिए अच्छा और अच्छा बन जाए और किसके लिए जो नुकसानदायक है उससे बचा जा सकता है, ये भी आपने उपाय बताया। प्रभाव पड़ेगा तो क्या कुछ खास प्रभाव पड़ेगा, इन प्रभाव में किस तरीके के प्रभाव होंगे?
देखिए, 21 जून को सूर्य ग्रहण जो है वो आषाढ़ माह की अमावस्या की तिथि है। सूर्य ग्रहण भारत के साथ कई देशों में दिखाई देगा और इसका बहुत बड़ा प्रभाव मानव जीवन में देखने को मिलेगा, क्योंकि ये ग्रहण बहुत बड़ा ग्रहण है और इस ग्रहण के प्रभाव से मानव जीवन काफी विचलित हो सकता है। इसके प्रभाव से तूफान, भूकंप और बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदाएं आने की भी संभावनाएं दिख रही हैं, बन रही हैं। ग्रहों की कुछ ऐसी स्थिति है कि ये सारी चीजें भी घटित हो सकती हैं।
जी पंडित जी, आमतौर पर आप हर समस्या का उपाय बताते हैं, ये जो संभावनाएं बन रही हैं इससे बचने का कोई उपाय?
इससे बचने के बहुत सारे उपाय हैं। तो जो व्यक्ति विशेष अपनी सुरक्षा के लिए करेगा, जैसे कि हमने आपसे बताया है कि आपकी राशियों की चर्चा भी हम करेंगे और राशियों में आपके राशि के हिसाब से आपको एक उपाय बताएंगे, और अगर आप उस उपाय को करते हैं तो कहीं ना कहीं आपके ग्रह मजबूत होंगे, आपके अंदर पॉजिटिविटी आएगी और आपके अंदर ऊर्जा का संचार होगा।
हम्म हम्म
जब आपके अंदर ऊर्जा का संचार होगा, पॉजिटिव, पॉजिटिव होंगे आप, अच्छे सोच के व्यक्ति बनेंगे और ग्रह आपके मजबूत होंगे, तो कहीं ना कहीं चाहे जितनी मुसीबत आए, चाहे जितनी आपदाएं आए, उन आपदाओं में भी आप उससे बाहर निकलने की शक्ति आपके अंदर होगी।
हम्म
जैसे कि ए, आपने कई बार देखा होगा, सुना होगा कि एक यात्रा में है या एक रेल में है, बहुत सारी यात्री होते हैं, उनमें से कुछ यात्रियों का भाग्य बहुत प्रबल होता है और कुछ यात्रियों का भाग्य बहुत प्रबल नहीं होता है, और उस यात्रा में वो उनकी क्षति होती है जिनका भाग्य प्रबल नहीं होता है।
जी। हम्म हम्म
जबकि उसी के साथ बैठा हुआ व्यक्ति बच जाता है, क्योंकि उसका भाग्य प्रबल होता है, कहीं ना कहीं उसके ग्रह मजबूत होते हैं और उसने कहीं ना कहीं अपने ग्रहों को मजबूत कर रखा होता है।
प्रबल होता है जी। जी।
तो इससे सीधे सीधे आप समझ लें कि चाहे जितनी बड़ी आपदा आए, विपदा आए, तूफान आए, बहुत सारे हमारे देश में तूफान आए, बहुत सारे झंझावात आए, तो उन सारे झंझावातों और तूफानों के बीच में बहुत सारे लोगों की क्षति जहां हुई है, वहीं पर बहुत सारे लोगों का जनजीवन भी तो बचा है।
जी।
तो ये कैसे संभव हुआ? एक तरफ से तो सफाया नहीं हुआ, चाहे वो बद्रीनाथ का दृश्य रहा हो, चाहे वो भूकंप का रहा हो, समुद्री भूकंपों का दृश्य रहा हो, चाहे वो आपके और सारी जगहों पर जो भूकंप आए, तो जहाँ जनजीवन अस्त व्यस्त हुआ है वहाँ जनजीवन को सुरक्षित भी तो हुआ है।
हम्म
तो ये कैसे संभव हुआ है कि उसी भी उसी बीच में दस लोग बच जाते हैं और पांच लोगों को आहत हो जाते हैं?
तो विपरीत परिस्थितियों में कैसे बचाए रखना है अपना अस्तित्व और कैसे अपनी राशियों को बनाना है मजबूत, तो ये सभी जानकारी हम पंडित जी से लेंगे, विस्तार से जानेंगे।
हाँ, ये
लेकिन यहाँ रुकना होगा एक छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं बचाइएगा।
Grand Keith Hotels. Comfort, luxurious, exclusive, excellent rooms and suites with modern facilities. Banquet hall, conference hall, multi-cuisine restaurant and gym open shortly with luxurious services. Also, you can book us on Make My Trip and Go Ibibo. Grand Keith Hotels, The Mall, Kanpur. Contact number 0512 237 1024 2371046 9792 000 685. Visit us on www.grandkeithhotels.com.
Break के बाद आप सभी का स्वागत है। बात कर रहे हैं हम किस तरीके से क्या कुछ असर डालेगा सूर्य ग्रहण इस पर, इसका क्या कुछ हम पर प्रभाव होगा और कैसे जो विपरीत परिस्थितियां आएंगी उस पर हम अपनी राशि को मजबूत करें, कैसे इनका सामना करें, ये जानकारी पंडित जी आप हमें बताएंगे। हमें बता रहे हैं, आप दर्शकों को लगातार बता रहे हैं, लेकिन पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी, गर्भवती महिलाओं की बात आपने कही, खासतौर पर उनको ख्याल रखने की जरूरत है, वो घर से बाहर बिल्कुल ना निकले, तो गर्भवती महिलाएं क्या सावधानियां रखें, ये हमारे दर्शकों को बताएं।
हाँ, बिल्कुल सही बात है कि जैसे कि हमने पूर्व में भी कई बार गर्भवती महिलाओं को सतर्क रहने की बात कही है, तो उन्हें खास करके कौन सी सावधानियां रखनी है ये वो ध्यान से सुन लें और जान लें कि सूतक के समय में खास करके गर्भवती महिलाओं को सावधानी जरूर रखनी चाहिए।
ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को कुछ भी खाने पीने से भी बचना चाहिए और अपने हाथ से चाकू और छुरी का प्रयोग नहीं करना चाहिए और इस ग्रहण काल के दौरान सब्जी, फल इत्यादि नहीं काटना चाहिए गर्भवती महिलाओं को।
जी। हम्म, हम्म। जी।
ग्रहण काल की जो अवधि है, ग्रहण जिस समय चल रहा है, ग्रहण पड़ रहा है, सूर्य अवरुद्ध है और उस पर ग्रहों की छाया है, उपछाया है, उस अवधि में कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता है। सूतक के समय में आप देवता की पूजा नहीं कर सकते हैं, उनका पाठ कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
देवी देवताओं की मूर्तियां नहीं छूनी चाहिए, ये भी ध्यान रखना चाहिए। देवी देवताओं की मूर्तियां नहीं छू जा सकती हैं। हाँ, वहीं उनके मंत्रों का हम जप निरंतर कर सकते हैं, मंत्र सिद्धि कर सकते हैं और जिस कामना के लिए जो भी व्यक्ति चाहे तो इस ग्रहण काल, इस ग्रहण के दौरान अपने मंत्रों को सिद्ध कर ले, उनसे उसे पूरे जीवन लाभ होगा और पूरे समय उनसे लाभान्वित ही होना है।
जी। जी।
अगर आप अर्थ के चाह रखते हैं तो लक्ष्मी जी का कोई भी मंत्र ले लें, उस मंत्र को सिद्ध कर लें, उस मंत्र की आराधना करें। अगर आप विद्याध्ययन के लिए जुड़ना चाहते हैं तो गायत्री मंत्र अथवा सरस्वती का कोई भी मंत्र ले लें, उस मंत्र को सिद्ध कर लें। और इस समय कुछ यंत्रों की भी सिद्धि की जाती है।
जी।
यंत्र, मंत्र और तंत्र के लिए ये जो ग्रहण काल होता है ये बहुत ही लाभदायी होता है और बहुत ही लोग यंत्र बनाने वाले, मंत्र सिद्धि वाले, तंत्र साधना करने वाले लोग इस काल का बहुत अच्छे से सदुपयोग करते हैं।
हम्म, हालांकि मैंने सवाल पूछा था गर्भवती महिलाओं के लिए, लेकिन आपने सभी के लिए बताया, अच्छी बात है, जानकारी होनी चाहिए। लेकिन अगर अगला सवाल किया जाए कि सूर्य ग्रहण के दिन आ, कुछ अगर खास राशियां, कुछ ऐसी खास राशियां जिन्हें विशेष ध्यान रखने की जरूरत है, तो वो कौन सी है?
बिल्कुल सही बात है कि कौन सी विशेष राशियां हैं जो ज्यादा सतर्क रहें। सूर्य का सबसे बुरा प्रभाव वृषभ राशि पर पड़ेगा।
हम्म।
वृषभ राशि के लोगों के लिए यह ग्रहण धन भाव में होगा।
जी।
ऐसे जो वृषभ राशि के जो जातक हैं, जो प्रॉपर्टी से जुड़े हुए मामले हैं उनके, उनसे आपको दूर रहना है। वृषभ राशि के जातकों को जो प्रॉपर्टी से जुड़े हुए लोग हों उनसे वो दूर रहें वृषभ राशि के जातक। सम
ये जो दूरी की बात आप कर रहे हैं, सावधानी बरतने की बात करें, किस काल में दूरी बरतने की जरूरत है?
हाँ, ये जो ग्रहण का जो समय है, ग्रहण का जो एक सप्ताह माने एक पखवाड़े का जो समय होता है, पंद्रह दिन का एक पाख, इस दौरान आपको थोड़ा सा सतर्क रहना होता है, क्योंकि इसका प्रभाव अत्यधिक पंद्रह दिन होता है और वैसे तो छह महीने तक इसका प्रभाव रहता है।
जी। हाँ हाँ। जी जी।
तो उससे दूर रहना है और इसके दौरान आपको कर्ज लेने से बचना है।
ये सभी गतिविधियां इस दौरान करने से बचना है।
बिल्कुल, अगर जरूरत भी हो तो भी कर्ज ना लें।
जी जी।
इस दौरान आपके दुश्मन बढ़ेंगे, जिसकी वजह से आप में मानसिक तनाव भी हो सकता है। दूसरा भाव वाणी का होता है, इसलिए सूर्य ग्रहण के दौरान आप अपनी वाणी पर भी नियंत्रण रखें।
आप अनजाने में ऐसे शब्द बोल सकते हैं जो सामने वाले व्यक्ति को ठेस पहुंचा सकते हैं, इसलिए वाणी पर नियंत्रण सबसे ज्यादा जरूरी है। सूर्य का प्रभाव कम करने के लिए, जैसे कि ये तो हमने बताया कि ये दिक्कतें हो सकती हैं, हाँ, इस प्रभाव कुप्रभाव को कम करने के लिए वृषभ राशि के जातक सूर्य ग्रहण के दिवस अपने घर पे देसी घी का दीपक जलाएं और उस दीपक में कपूर डाल दें घी में।
ये प्रभाव पड़ सकते हैं, ये दिक्कतें आ सकती है, अब इसे कम करने के लिए। जी। हम्म, हम्म।
उसके बाद दान पुण्य जरूर करें ग्रहण के समाप्त होने के बाद।
जी।
ग्रहण के समाप्त होने के बाद जो दान किया जाता है वो अच्छे प्रभाव डालता है, इसलिए यह दान किया जाता है। वो दान जरूरतमंद लोगों को आप अनाज का दान कर सकते हैं, चावल, आटा, गेहूं और दाल का दान दे सकते हैं।
हम्म,
जब ग्रहण चल रहा हो तो अपने गुरु मंत्र, आपने अगर कोई गुरु किया है या किसी को गुरु मानते हैं तो उसका कोई मंत्र हो जो उससे आपको प्राप्त हुआ हो, उस मंत्र का जप करें।
हम्म।
अन्यथा की स्थिति में आप गायत्री मंत्र का जप कर सकते हैं। और अगर आप गायत्री मंत्र का भी जाप नहीं कर सकते हैं तो आप हनुमान जी के मंत्र का भी जाप कर सकते हैं, ओम हम हनुमतये नमः। चूंकि हनुमान जी सर्वोपरि गुरु हैं, इसलिए आप हनुमान जी के मंत्र का जाप करें तो आपके ऊपर पड़ रहे कुप्रभाव कम हो जाएंगे।
जी।
दूसरी राशि की अगर बात करें तो वो है कर्क राशि। कर्क राशि चंद्रमा की राशि है और ये बहुत ही भावनात्मक राशि होती है। ग्रहण के दौरान कर्क राशि के जातकों को यात्रा से बचना होगा, यात्रा नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा पानी से दूर रहना होगा, ऐसी जगह नहीं जाना जहां पानी अत्यधिक हो। आपको नदी तालाब में नहाने से भी बचना होगा। आपके मन में भय का भाव रह सकता है और आपकी छोटी सी छोटी बातों पर बहस करने से भी बचना है। यह स्थिति अगले पंद्रह, तेरह से पंद्रह दिनों तक रह सकती है।
जी।
कर्क राशि वालों को कर्ज ना लेना है ना देना है। खर्च, हाँ नहीं, इन्हें खर्च, उन्हें केवल कर्ज नहीं लेना था, इन्हें ना कर्ज लेना है और ना ही किसी को कर्ज देना है, दोनों चीजों से बचना है।
इन्हें भी बचना है। जी। जी जी। हम्म, हम्म।
खर्चे बहुत अधिक बढ़ सकते हैं क्योंकि ये बारहवें भाव की राशि है। कर्क राशि वाले जातक ग्रहण के समय अपने इष्ट देव के मंत्रों का जप करें। इष्ट देव यानी आप जिस देवता को अपना इष्ट मानते हो, राम, श्याम, कृष्ण, राधा, दुर्गा, गुरु, बृहस्पति, जिसको भी आप अपना इष्ट मानते हो, उस इष्ट देव के मंत्रों का ग्रहण काल में आप जप करें। और ग्रहण के समाप्त होने के बाद किसी भी गरीब व्यक्ति को आप अन्न का दान अथवा गुड़ व तिल या वस्त्र का दान अवश्य करें, जो आपके लिए बहुत अच्छा सुप्रभाव डालने वाला होगा।
जी।
अगली एक राशि और है नंदिनी, जो है कि वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए ग्रहण अष्टम भाव में होगा और इस ग्रहण से तेरह से पंद्रह दिन, जैसे कि हमने पूर्व में भी आपको बताया था कि इसका प्रभाव ज्यादा तेरह से पंद्रह दिनों के दौरान रहता है, तो आपको सावधानियाँ बरतनी होंगी। इस दौरान आपकी इम्यूनिटी कमजोर हो सकती है, इसलिए आपको खाने पीने का ध्यान देना है।
हम्म
वृश्चिक राशि वालों के लिए उपाय है कि वृश्चिक राशि वाले अपने ग्रहण के समय अपने इष्ट देव के मंत्रों का, जैसे कि पूर्व में हमने बताया कि इष्ट देव इष्ट देव के मंत्रों का जाप करना है और ग्रहण के समाप्त होने के बाद किसी भी व्यक्ति को आपको अन्न, गुड़, तिल या वस्त्र का दान करना है, जो आपके लिए बहुत अच्छा फल देगा और जो इस सूर्य ग्रहण का कुप्रभाव है उसे कहीं ना कहीं समाप्त कर देगा और कम कर देगा।
हम्म इन्हें भी करना है। जी। जी। जी, आखिर की दोनों राशियों के लिए आपने करीब करीब दान करने वाली चीजें एक ही से ही बताई, सेम ही बताई। तो यहाँ पर मैं जानना चाहूँगी कि अलग अलग राशियों के लिए क्या जो दान करते समय ध्यान देने की जरूरत है, अलग अलग वस्तुएँ ज्यादा लाभप्रद होती हैं, किस राशि को किन वस्तुओं का ध्यान करना चाहिए ताकि कि ग्रहण का प्रभाव कम किया जा सके?
देखिए, बिल्कुल सही है, जैसे कि हम प्रारंभ से कहते आ रहे हैं कि हम इस कार्यक्रम में अपने दर्शकों को सभी राशियों से अवगत कराएँगे और उनको कौन सा दान, कौन सा मंत्र, किसकी आराधना कैसे करनी है, उन्हें क्या लाभ होगा। पूर्व में तो हमने केवल बताया कि आपकी राशि पे अच्छा प्रभाव पड़ेगा या बुरा प्रभाव पड़ेगा।
जी।
तो हम जान लेते हैं मेष राशि की बात करते हैं अगर, तो मेष राशि के जातकों को ग्रहण के वक्त मन ही मन हनुमान जी की प्रार्थना करनी होगी और ग्रहण के बाद गेहूँ और गुड़ का दान करना होगा। मेष राशि के लोगों को लाल वस्त्र और मसूर की दाल और लाल वस्तुओं का दान करना चाहिए इस ग्रहण के बाद, जिससे कि उनके ऊपर पड़ रहे कुप्रभाव कम हो। अगर वृषभ राशि की बात करें तो वृषभ राशि के लोगों को श्री सूक्त लिख लें ध्यान से, हमारे दर्शक ध्यान से सुन लें और समझ लें कि वृषभ राशि के जो जातक हैं उनको श्री सूक्त का पाठ करना है ग्रहण के दौरान। अगर आप ग्रहण के दौरान श्री सूक्त का पाठ कर लेते हैं ग्यारह बार, इक्कीस बार, एक सौ आठ बार और अत्यधिक जितना भी कर सकते हो अगर कर लेते हैं तो आपको बहुत लाभ होगा। इसके अलावा आप चावल और चीनी का दान करें। वृषभ राशि के लोगों के लिए सफेद रंग बहुत शुभ है, अतः आपको कपूर, सफेद कपड़ा या फिर दूध या दूध से बनी हुई वस्तुओं का भी दान करना चाहिए, जिससे आपके ऊपर पड़ रहे इस सूर्य ग्रहण के कुप्रभाव समाप्त हों और कम हो जाए।
जी।
मिथुन राशि की अगर बात करें नंदिनी, तो मिथुन राशि के लोगों को श्री विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना चाहिए। मिथुन राशि के जातक बड़े पहले से पहले से ही समझ लें कि वो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें और जितना अत्यधिक हो सके उतना करें, ना हो सके तो कम से कम 11 पाठ तो आपको करने ही करने हैं विष्णु सहस्त्र नाम के, जो कि सूर्य ग्रहण काल में आपको करने हैं। आपकी राशि के लकी कलर है हरा, इसलिए आप मूंग की दाल, हरी पत्तेदार सब्जियाँ या हरा वस्त्र दान कर सकते हैं। ऐसा अगर आप करते हैं तो ग्रहण से जुड़े हुए अशुभ प्रभाव आपके राशि से दूर हो जाएँगे।
अगर हम कर्क राशि की बात करें तो कर्क राशि के जातकों को भगवान शिव की आराधना करनी चाहिए। भगवान शिव का ध्यान करें और कर्क राशि के जातक शिव मंत्र का जाप करें। अगर आपको मंत्र नहीं आता है तो शिव मंत्र सबसे सरल मंत्र है, ओम नमः शिवाय। शिव मंत्र का जप करें। कर्क राशि वाले दही, सफ़ेद कपड़ा, दूध, चांदी और चीनी का दान कर सकते हैं। इन वस्तुओं के दान से आप पर आकस्मिक संकट नहीं रहेगा और आप आकस्मिक संकट से दूर हो जाएँगे। आइए बात करते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लोगों के लिए आदित्य हृदय का स्तोत्र का पाठ करना बेहतर होगा, बहुत शुभ होगा। तो सिंह राशि के जातक इस ग्रहण काल में आदित्य हृदय स्तोत्र के अत्यधिक पाठ करें। और सिंह राशि के लोग तांबे का सिक्का, तांबे के बर्तन, गेहूँ का आटा और सोने की कोई वस्तु व सेब व कोई भी मीठा रसीला फल दान करें। ऐसा करने से आपका अशुभ प्रभाव सिंह राशि के जातकों का दूर होगा। कन्या राशि। कन्या राशि के लोगों को करना है इस ग्रहण काल में राम रक्षा स्तोत्र का पाठ। राम रक्षा स्तोत्र के अत्यधिक पाठ करें तो कन्या राशि के लोगों को लाभ होगा। कन्या राशि के लोग सब्जी व गाय को हरा चारा व जरूरतमंद को भोजन, जल, इलायची और शरबत का भी दान कर सकते हैं। इससे परिवार के लोगों पर विपत्ति, कन्या राशि के जातकों के परिवार वालों पर भी विपत्ति नहीं आएगी और आपके परिवार के लोगों की जीवन की रक्षा होगी अगर आप ये दान और पाठ राम रक्षा स्तोत्र का करते हैं। तुला राशि। तुला राशि वालों को ग्रहण के बाद श्री सूक्त का पाठ करना चाहिए। ग्रहण के समय व ग्रहण के उपरांत भी आपको श्री सूक्त का पाठ करना चाहिए। क्योंकि इस राशि के लोग मंदिर में पूजन सामग्री, झाड़ू, अगरबत्ती, दीपक, घी और इत्र का दान कर सकते हैं। ध्यान से सुन लें कि आपको मंदिर में पूजन सामग्री, झाड़ू, अगरबत्ती, दीपक, घी और इत्र का दान करना है। ऐसा अगर आप करते हैं तो आपका भाग्योदय हो जाएगा। इस ग्रहण में आपको लाभ हो जाएगा कि आपका भाग्योदय हो जाएगा।
हम्म।
वृश्चिक राशि के लोगों को बजरंग बाण का पाठ करना है। जो वृश्चिक राशि के लोग हैं ध्यान से सुन लें और बजरंग बाण की पुस्तक बाजार से लेकर के रख लें और आपको ग्रहण काल में बजरंग बाण के पाठ करने हैं। और इसके अलावा आपको पीली वस्तुओं, पीली मिठाई, हल्दी, गन्ना, गन्ने का रस, गुड़, चीनी और चंदन का दान करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो कारोबार और नौकरी से जुड़ी सभी प्रकार की बाधाएँ जो हैं आपकी वो दूर होंगी। अगर हम चर्चा करें धनु राशि की तो धनु राशि के लोगों को भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। भगवान विष्णु की पूजा करें और विष्णु मंत्र का जाप करें। अगर विष्णु का कोई मंत्र नहीं आता है तो मंत्र आप लिख सकते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र का आपको जाप करना चाहिए, अन्न का दान करना चाहिए। इसके अलावा धनु राशि वाले चना, बेसन, केसर, स्वर्ण, मिठाई, चांदी और घी का भी दान करके अपने और अपने परिवार के लोगों के शुभ फल की प्राप्ति कर सकते हैं। अगर मकर राशि की बात करें और आपकी राशि मकर है तो सुंदरकांड का पाठ आप करें। जितने समय ग्रहण चल रहा हो आप सुंदरकांड का पाठ करें और तिल का दान करें। इसके साथ ही आप चना, उड़द, पापड़, तिल, सरसों, कांधा और काजल का भी दान कर सकते हैं। ऐसा अगर आप करते हैं तो आपके सभी कष्टों का निवारण होगा। कुंभ राशि की अगर बात करें तो कुंभ राशि वाले जातकों को हनुमान जी की ही उपासना करनी चाहिए। और अगर आप हनुमान जी की उपासना करते हैं, कुछ नहीं कर सकते हैं, तो आप हनुमान चालीसा के 108 पाठ कर लें। और 108 पाठ करने के बाद चूंकि आपकी राशि के स्वामी शनि हैं और आप शनि राशि वालों को दान क्या करना है ये जान लें। आपको ईंधन दान करना है, आटा, मसाले और हनुमान चालीसा की पुस्तकों का भी आप दान कर सकते हैं, दूध का दान कर सकते हैं और आप ग्रहण के बाद किसी जरूरतमंद को भोजन जरूर कराएं, जिससे आपको पूर्ण फल की प्राप्ति होगी।
जी।
ऐसा करने से आपके घर में कभी भी अन्न और धन का संकट नहीं आएगा। ये उपाय अगर आप कर लेते हैं इस ग्रहण के दौरान। मीन राशि के जातक ध्यान से सुन लें कि आपको श्री रामचरितमानस के अरण्य कांड का पाठ करना है। श्री रामचरितमानस में जो अरण्य कांड है, अरण्य कांड का आपको पाठ करना है। आपके लिए केले और चने की दाल का दान करना शुभ होगा। और ग्रहण के बाद पक्षियों को दाना जरूर डालें। चींटियों के बिल पर गुड़ और आटे का मिश्रण डालें। इसके साथ जरूरतमंद लोगों को आप वस्त्रों का भी दान कर सकते हैं। तो नंदिनी, ये मीन राशि के जातक कर सकते हैं। जैसे कि हमने सभी राशि वालों को पूजन, मंत्र और दान, ये तीनों चीजें बताई हैं।
जी। जी।
जैसे कि आपका पूर्व में प्रश्न था कि इतना विपरीत समय चल रहा है, इतना कठोर समय चल रहा है या इतना कठिन समय चल रहा है, तो इससे बचा कैसे जा सकता है। तो अगर आप अपनी राशि के हिसाब से ये उपाय कर लेते हैं, निम्न दान कर लेते हैं या मंत्र सिद्ध कर लेते हैं, मंत्र को जब पूरा कर लेते हैं, तो कहीं ना कहीं आपके ग्रह मजबूत और प्रबल होंगे, जिसके चलते ये जितनी भी निगेटिविटी, चाहे वो महामारी के रूप में फैली हो, चाहे वो भूखमरी के रूप में हो, चाहे वो आर्थिक संकट के रूप में हो, या आने वाली जो और आपदाएं हैं उनके रूप में क्यों ना हो, कहीं ना कहीं यह पूजन, ये प्रभाव, ये मंत्र का जाप और दान का जो प्रभाव होगा, ये आपके लिए एक छाया का कार्य करेगा।
जी।
और आपको लाभान्वित करेगा।
जी, जो बचा करके रखेगा परेशानियों से। देखिए, सभी जानकारी आप तक हमने पहुंचाई, सूर्य ग्रहण से संबंधित चर्चा की हमने, जाना इस ग्रहण को क्या कुछ उपाय कर सकते हैं हम, कैसे बच सकते हैं परेशानियों के साथ में। पंडित जी, चलते चलते एक सवाल और करना चाहूंगी आपसे कि जिस तरीके से कोरोना की शुरुआत हुई ग्रहण के साथ, लेकिन कुछ वैज्ञानिक भी मान रहे हैं कि ये जो ग्रहण है, यानी कि शुरुआत अगर ग्रहण से हुई है तो इस ग्रहण के साथ कोरोना का अंत भी हो सकता है। ज्योतिष क्या कहता है, आप क्या कहते हैं इस पर?
देखिए, बिल्कुल सही है कि पूर्व 2019 के दिसंबर में जो सूर्य ग्रहण पड़ा था वो भी सूर्य ग्रहण बहुत बड़ा ग्रहण था।
हम्म,
उस ग्रहण के प्रभाव स्वरूप, चूंकि उसका प्रभाव जो था वो अपने देश के बाहर अत्यधिक था, इसीलिए ये महामारी का जो प्रकोप है वो बाहर से आया, पहली चीज।
बाहर से आए। जी जी
दूसरी चीज, एक कहावत हमारे बुजुर्गों ने कही है कि एक माह दो गहना, राजा मरे कि सहना, ये कहावत कही गई है। तो कहीं ना कहीं इस सूर्य ग्रहण से पहले अभी पूर्व में पंद्रह दिन पूर्व एक उपछाया चंद्र ग्रहण लगा था।
जी।
उस उपछाया चंद्र ग्रहण और इसके उपरांत ये सूर्य ग्रहण और अग्रिम गुरु पूर्णिमा पर पुनः चंद्र ग्रहण, ये कहीं ना कहीं प्रजा यानी जनमानस को अस्त व्यस्त करके परेशानी की ओर खड़ी कर दे सकता है। रही कोरोना महामारी की बात, तो कोरोना तो समाप्त हो जाएगा, चला जाएगा, लेकिन कोरोना के साथ ऐसी बहुत सारी दिक्कतें, बहुत सारी मुसीबतें जो कि आम जनमानस के लिए खड़ी हो गई हैं, जिनसे निपटने में भी हमें समय लगेगा और ये समय काफ़ी हो सकता है, ज़्यादा हो सकता है।
हम्म जी, परेशानियां अन्य काफी हो सकती है, लेकिन सवाल ये था कि क्या कोरोना इस ग्रहण के बाद जाएगा, इस ग्रहण के प्रभाव से?
हाँ, इस ग्रहण के प्रभाव से कोरोना में जरूर आप ये मानिए कि इन ग्रहण के जो निगेटिव तरंगे हैं, उन निगेटिव तरंगों से कहीं ना कहीं ये जो वायरस है उसकी क्षति होगी, वो आहत होगा और उसका प्रभाव भी कम होना प्रारंभ हो जाएगा। हो सकता है कि यह आने वाले समय में समाप्त भी हो जाए, लेकिन अन्य जो मुसीबतें आ रही हैं वो कोरोना से कहीं ज़्यादा भयावह होंगी।
हम्म, लेकिन हम जान चुके हैं कैसे इन परेशानियों से संभलना है, क्या कुछ उपाय करने। पंडित जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका जानकारी देने के लिए। इसी के साथ ही इस खास कार्यक्रम में इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहिए JMD न्यूज़ के साथ। नमस्कार।